मैं आ गया हूँ भूतो के बसेरा भूली भटियारी में मैं बनाता हूँ पहले से ये चैनल है और ये दिल्ली में है वैसे दिल्ली में दो तीन जिगा भूतो का बसेरा माना गया है लेकिन आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ भूली भटियारी ये आपका आर्क्यास्रम में आप इधर देख सकते हैं, जैस्ट वहां से वाकिंग डिस्टेंस पर आईए, तो भूली भटी आई आज घूमेंगे और देखते हैं कि यहां पर किन किन भूतों से प्रेतों से मेरा पाला पड़ता है, मैं फिलाल अभी दिली में हूँ और आज मैं ब्लॉगिंग कर रहा हूँ, भूली भटी आरी का महल, भूल भूलया मत समझ ले ना अक्षे कुमार का, ठीक है, यह भूली भटी आरी का महल है, जो दिली में है, देख रहे हो जंगल है, यहां पर यहां पर कहा जाता है प्रेतासलाह टी खोष्ट खोष्ट घोष्ट आज देखते हैं यहां पर कोई घोष्ट मिलता है करता है QA naar भर दो पहर आया हूं हलांकि जब मेरे एक फ्रेंड था तो वो फ्रेंड अभी कहीं और रहता है नौत इस्ट में चला गया तो उसके पास पहले एक बाइक थी तो मैं उस बाइक से यहां पर रात को 12 वजे भी आ चुका हूं दो-3 साल पहले तो यहां पर कुछ वैसा था नही लेकिन बोलते हैं कि यह भूतों का बसे रहा है देखो यहां पर पुरानी हवेली किला जहां पर आत्मा यह रहती है चारों और आप देख सकते हो अब मैं भूत को खो जूँँगा देखता हूं यहां पर घोष्ट है या नहीं चुडएल तो जरूर होगी यहां पर अब मैं आग्या हूं यहां पर चुडएल का बसे ले मैं भाई चुडएल वएदेखी है या निए भाईया के तो बहुत दोर शा आए तो इनने वीडियो बनानी है उन्हें भाविल हिग रहे दाला अंधर मीं किया उन्हें पार तो यह जार इनना वीडियों है नहीं बहु तो दिजिए कहीं चमग रही ना चमग रही तो आए होंगे तो जानाम दा पदमा होती गेट से या पीछे वाले पार्क साएंगे उदर से थोड़ा सा पांच मिनट सिर्फ गेट के पास जाएंगे और आ जाएंगे वापस जाएंगे वाई दारत नहीं है भर से इसका रास्ता याने चलू है यह को मेरे भाई का जुगार अच्छी तुरी तुरी तो यह दो देख लिए ठीक है देखो यह भूतों का महल है और इसका अंदर भूत रहता है लेकिन हम लोग जा नहीं पा रहे हमारी किसमत कराब है यह चड़ने की कोशिस कर रहे है लेकिन होए पाएगा नहीं से और यह यहां पर भी चुड़ेल रहती है यह पानी देखे है आप इस पर रात को आओगे तो चुड़ेल दिख जाएगी भाईया यार भूल दे भूली पेर के लिए मैं अंदर जाना चाहरा था लेकिन अंदर जानी पाया यह यह भूली भट्यारी का महल जहां पर भूत रहता है भूल भूले या मत समझ लेना भूल भूले या अलग है है लोग कैसे हो दोस्तों एक और व्लोग में आप लोग यहां पर देख रहे है ना यहें भूजी बट्यारी का महल जिसे फिरोजशाह तुगलग ने अपने तासरन कालमी सिकार गहा के लिए बनवाया था तो आज मैं दोस्तों इसी को एक्स्कलोर करने वाला हूं और इसके महल है यह कासी है कितना इसका और रहस्य है वो तो आज सब कुल्स पता नहीं लगा पाया लेकिन आज हम पूरा इसको एक्सलोर करने की पोसीज करेंगे जैनी दोक्तों अब ज्यादा पर नहीं है तो इसके बाद एंट्री तो इसके अंदर दोस्तों अभी मैं सोच रहा हू है क्योंकि गाड है तो गाड ने बिल्कुल पूरी तरीके से वोर्नी जी है यहां पर अंदर नहीं जाना है अरे भाई एक मिनट लगेगी एक मिनट लगेगी ना अरे ना जान लेरिया जारों कि एक बार सिर्फ देख लेए एक जलक अरे यार कुछ नहीं है अंदर परेशान हो रहे था आने के लिए अरे कुछ हुआ नहीं था यह भूतों का अड़्डा माना क्या है क्यूंकि इसका बनावठी आइसा है ना लोकेशन भूत है नहीं आपको आपको फिलिंग हो रहा है कोई भूत है कुछ करने के लिए ओब ओउपने के साथ और दोस्ते हैं अगर भूत नहीं मिला क्या वंगता है फिरोज़्षाह तुबलक ने इसको सिकार कहा के लिए बनवाया था यानिके जब फिरोज़्षाह तुबलक राजा जो यहां पर आते थह वो फिकार करने के पाद इसी महल में रुखा करते थे आज के समय में इसका नाम भुली बटियारी का महल पड़ा और ये किस वजह से पड़ा वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसकी पीछे का इसका एरिया है ना वो कुछ इस तरहता है और लाल बलवा पत्थर पे इसको बनाया गया है काफी मज़ूस है दोस्तों कहा जाता है कि जब राजा यहाँ पर शिकार करने के बाद इस महल में आते थे तो वो अपनी रानी को भी लेके आते थे और रानी को लेके आने के बाद दोस्तों ये महल उनकी रानी को पसंद आ गया था जिस वज़ा से रानी में राजा से यह इच्छा जगाए कि लुज़े इसी महल में रहना है उसके बाद राजा ने रानी को इती महल में छोड़ दिया और धीरे धीरे देखते ही देखते जब राजा यहां पर और धीरे धीरे देखते ही देखते राजा यहां पर सिकार करने आते थे तो राणी को किसी और से बात करते हुए देखता यानि कि किसी और से इश्क करते हुए देखिया था जित वजह से राजा ने अपनी राणी को तो पुछ समय के बाद भूप ज्यात से राणी की मिर्च्ट्वी हो गई इस वजह से जब मिर्च्ट्वी होगी दो तो राणी में ये सोचा कि मैं राजा से बदला नूँगी चाहे जीते की बदला ना लूँ लेकिन मरने के बाद जरूर बदला नोगी तो तब से ऐसा मना ज वुली भट्यारी तुर्जाती वह महिला थी और राष्टा भटागेदी राष्टा भटगने के बाद वह इसी महल में रुपी थी और उसको भी ये महल काफी पसंद आ गया था कुछ समय के बाद उस महिला की मिर्थी हो गई थी जिस वाजासे ऐसा माना जाता है कि यहां पर उसकी आत्मा भी बशकती है और लोगों को दिखाई भी रेती है ऐसा लोगों का मानना है अब इसमें कित्री सच्छाई है वो हम नहीं कहते हैं तो यह था इसका कुछ इतिहास तो शिरोज शाह तुगलग ने अपने सासनकाल में शिकार गहा के लिए इसको बनवाया था क्योंकि हम सोच रहे थे कि हमें भी यहां पर पिस देखेंगों अजीज देखने वो मिले बरहाल यहां पर गाड की जो डूटी होती है हमने गाड से बात करने की कोई शीपी लेकिए अजय है अजय है अजय हो तकता है यहां पर बुरी शक्तियों का साय हो यहां पर पर प्रूब्र पर कोई आत्मा हो, ऐसा मुझी भी थोड़ा सा लग रहा है, लेकिल इतना मैं सच्चाई से नहीं कह सकता हूं कि इसमें बाती में सुष्टाई है या नहीं है, और थोड़ा सा आगे मैं दिखाने की सोशी सर्मा, और थोड़ा आगे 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 बाता है, जहां पर काइले आने की प्लैनिंग बना रहे हैं तो आप यह गलस होज़ रहे हैं, कभी बी एती जधा पर आपको अकेले नहीं आना है, एक दो लोगे साथ कोई घटना हो तो इस चीज़ का आप दोस्तों खास तोर से धिहान रखेगा क्योंकि यहां पर मैंने यहां पर मैंने भी अकेले आने की प्लैनिंग बनाई थी लेकि वार मेरी प्लैनिंग जो है वो कि कीछी के मुझे पता लगा था कि वहां पर कुछ घटनाएं हो जाती है और कुछ तो वह लोग यहां चामनी चोका लड़का है वो थारा में दो कि अग्यां कर दो कि अनुद्ध को दिखाने में जाएगा तो यह देखो कपड़े यहां पर भूतों ने लोगों को मार मार कर खा कर यह कपड़ रग दिया है